दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम आज की बात के साथ मैं Urmilesh. क्या है आज की बात? मेरी बात, आपकी बात, हर किसी की बात। देश, दुनिया, गाँव, देहात, सत्ता, समाज, संस्कृति, मीडिया और सियासत, सबकी बात। न्यूज़ क्लिक का वीकली शो आज की बात मेरे साथ। भारत की संसद के दोनों सदनों में 143 सदस्य जो विपक्ष के हैं, इनको सस्पेंड कर दिया गया। लेकिन 143 विपक्षी सदस्यों के सस्पेंशन के बावजूद भारत के मीडिया के लिए ये बड़ा विषय नहीं है। भारत का मीडिया जब मैं कह रहा हूँ तो जिसको मुख्य धारा मीडिया कहा जाता है, हालाँकि मेरे हिसाब से मीडिया मीडिया है, उसको मुख्य धारा या अल्पधारा या मध्य धारा कहने का कोई मतलब नहीं है। लेकिन अपने देश में ये चलन चल पड़ा है क्योंकि टेलीविज़न चैनल जो अपने देश के हैं और जो बड़े अखबार, खासकर भाषाई अखबार हैं, हिंदी अखबार, वो ऐसा लगता है कि वो विपक्ष के खिलाफ ही हमेशा हर आरोप, हर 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 लांछन, वो ऐसा लगता है कि वो उनके सवाल जितने होते हैं, जितने आरोप होते हैं, वो सारा विपक्ष केंद्रित होते हैं। अगर सरकार की तरफ से कोई गलती होती है, कोई ब्लंडर होता है, कोई उसके ऐसे तौर तरीके होते हैं जो वाकई डेमोक्रेसी को डिरेल करने वाले हैं, कमज़ोर करने वाले हैं, उस पर भी मीडिया न केवल न केवल सरकार का बचाव करता है, बल्कि सरकार की तरफ से और ज़्यादा बढ़ चढ़कर बोलता है। तो इस समय कुछ ऐसा ही हो रहा है। विपक्ष की राजनीति में इतना बड़ा तूफान शायद ही कभी आया कि उसके सारे के सारे प्रमुख मेंबर जो हैं वो सस्पेंड कर दिए गए ऑल ऑफ सडन। और किस बात के लिए? सिर्फ एक इस मुद्दे पर कि भैया देश के गृहमंत्री जी जो सुरक्षा में चूक हुई है, पार्लियामेंट में दो जो घुस गए थे लोग और वो जो अंदर गए थे दो सदन में, उनके मामले में क्या अब तक हुआ है, क्या कारण थे, कौन इसके पीछे है या नहीं अगर है तो इसको किस रूप में सरकार देख रही है, इस पर बयान दे दें गृह मंत्री जी। लेकिन उन्होंने बयान देने से भी इनकार किया और कोई सरकार की तरफ से इस पर कोई आ, एक, एक निर्णायक ढंग की टिप्पणी नहीं आई। तो ऐसी स्थिति में वो प्रोटेस्ट कर रहे थे। प्रोटेस्ट करने का तरीका तो यही है कि एक आल पार्टी मीटिंग बुलाई जाए, मसले को हल किया जाए और फिर मंत्री जी बयान दे दें। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। लोग हटाते गए, हटाते गए, हटाते गए और जाहिर है ये केवल पीठासीन अधिकारी नहीं हटा रहे थे, ये बाकायदे सत्ताधारी दल एक प्रस्ताव के जरिए ये सामने बातें ला रहा था। अब टेलीविज़न की बहस में मैं एक दिन सुन रहा था तो उन्होंने कहा इसमें भी बीजेपी का क्या रोल है, इसमें सरकार का क्या रोल है, ये तो स्पीकर और चेयरमैन हटा रहे थे। अब उनको ये प्रोसीडिंग नहीं मालूम है पार्लियामेंट्री चैनल चैनल के एंकरों और रिपोर्टरों को इनको कौन बताए? ये बाकायदा खबर ही गलत पेश कर रहे थे लगातार। कल मैं देख रहा था, कुछ ही देर के लिए मैंने टेलीविज़न देखा ताकि देखें कि आखिर उसमें कल क्या चल रहा है। लेकिन इतनी ख़राब रिपोर्टिंग कि मैं कल्पना नहीं कर सकता है, कर कर सकता हूं कि इस तरह की रिपोर्टिंग भी की जा सकती है, बेईमानी और धूर्तता से भरी हुई। और उसमें वो कह रहे हैं इसमें बीजेपी का क्या कसूर है, इसमें सरकार का क्या कसूर है, उसने तो कुछ नहीं किया है, ये तो चेयरमैन जाने, स्पीकर जाने, ये उनका फैसला है। और वो चूंकि हाउस में डिसरप्ट कर रहे थे इसलिए इस इस तरह से उन्होंने किया है। अब ये सबको दिख रहा है, उन जिन टेलीविज़न पर ये कहा गया उस टेलीविज़न में भी ये प्रोसीडिंग जो दिखाई गई उसमें कुछ देर के लिए जरूर दिखाई गई होगी जहां तक मैं समझता हूं, और नहीं दिखाई गई होगी तो वो राज्यसभा लोकसभा की प्रोसीडिंग से देख सकते थे। उसमें बाकायदा मंत्री पेश जो हैं वो वो प्रस्ताव लेकर आए और प्रस्ताव ये था कि भाई इनके खिलाफ कार्रवाई हो, और उसके बाद फिर इंडोर्समेंट आया हाउस से, और हाउस से इंडोर्समेंट आने के बाद जाहिर है जो पीठासीन अधिकारी जो भी होता है वो उसको अनाउंस करता है, ये तरीका है। लेकिन इस तरह से पेश किया गया। दोस्तों, सबसे बड़ी बात यह है कि 143 विपक्षी सांसदों के सस्पेंशन के इशू को डाइवर्ट करने, उसको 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 पीछे कर देने, उसको कोई जाने ना, कोई लोगों में कोई रिएक्शन ना हो, लोग उस पर विचार करना बंद कर दें, इसके लिए दूसरे इश्यूज उठाए जाने लगे टेलीविज़न चैनलों पर और अखबारों में भी काफ़ी हद तक। तो ये इसके पीछे क्या कहानी है? दरअसल इसके पीछे एक योजना है। योजना यह है कि 143 सांसदों के सस्पेंशन को लोगों के दिमाग से हटाने के लिए कुछ दूसरे ऐसे इश्यूज उठा दिए जाएं जो पोलराइजिंग हों। और इस तरह से अभी हाल में एक इशू उठा दिया गया साहब कि उपराष्ट्रपति जी का बड़ा अपमान हो गया, और अपमान अगर हुआ तो निश्चित रूप से इसकी भी छानबीन कराई जानी चाहिए, इसकी भी पड़ताल होनी चाहिए कि भाई ऐसा क्यों हुआ, क्या किया, किसने क्या किया। लेकिन इसका न केवल इस पर कोई कोई प्रोसीडिंग हुई, न कोई इस पर कोई प्रशासनिक या कोई संसदीय कोई एक प्रक्रिया दिखाई पड़ी, इस पर बयानबाजी होने लगी। और बयानबाजी जब होने लगी तो इसमें जातियों का मसला आने लगा, समुदाय का मसला आने लगा, वर्ग का मसला आने लगा। अरे भाई, अगर किसी ने गलत बात की है तो उसको उस रूप में लिया जाना चाहिए। संसद के पास बहुत सारी शक्तियां हैं, संसदीय आचरण में अगर कोई दिक्कत है तो, लेकिन संसदीय आचरण का मसला तो हाउस के अंदर का होता है, जहां तक जितनी मेरी जानकारी है। अगर बाहर कोई कुछ करता है तो उसके लिए आप आ, उसके लिए दूसरे तौर तरीके हैं, आप उसके लिए प्रशासन, पुलिस वगैरह तमाम इस तरह के जो एजेंसीज हैं उन पर जाया जा सकता है, कोर्ट में जाया जा सकता है। मुझे लगता है कि ये सारे इश्यूज हैं, लेकिन मैं उस पर मैं नहीं आ रहा हूँ। मेरा ये कहना है कि 143 एमपीज के सस्पेंशन को डाइवर्ट करने के लिए राजनीतिक स्तर पर जो चीजें सामने आई, कहीं ना कहीं मीडिया उसको कैरी करने लगा, उसको लगातार बढ़ावा देने लगा, उसको लगातार उसी को दिखाने लगा। और इससे ये मकसद एक पूरा होता है सत्ता पक्ष का कि लोग जो हैं इतनी बड़ी इतनी बड़ी घटना को उसको लोग नज़रअंदाज करें, उसको लोग भुला बैठें। लेकिन दोस्तों एक चीज़ ज़रूर आज सामने आई है जब मैं आपसे बात कर रहा हूं बुधवार को, कि लोकसभा में जो बिल, बहुत महत्वपूर्ण बिल हैं, जो IPC, CrPC, Evidence Act, ये बहुत महत्वपूर्ण बिल, तो IPC, CrPC और Evidence Act को रिप्लेस करने के लिए जो बिल थे, भारतीय न्याय संहिता सेकंड 2023, भारतीय नागरिक सुरक्षा द्वितीय संहिता 2023, भारतीय साक्ष्य संहिता द्वितीय 2023, यानी ये जो तीनों बिल हैं, ये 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 जो विधेयक हैं, इनको सदन की मंजूरी मिल गई। और सदन की जो मंजूरी कैसे मिली? जो मुख्य विपक्षी हैं, प्रमुख विपक्षी, उनके बगैर। यानी यूं कहा जा सकता है कि विपक्ष मुक्त लोकसभा में ये तीनों बिल पास हो गए, जो भारत में न्याय प्रणाली को, अपराध की जो पूरी की पूरी जो अपराध को रोकने के लिए जो भी कारगर उपाय किए जाते हैं व्यवस्था द्वारा, उनको निर्देशित करने वाला जो कानून है वो इसमें सं, इस, इसमें इसमें दर्ज किया गया है। तो इतनी बड़ी स्थिति की अपराध दंड व्यवस्था जो पूरे हमारे देश की है, उसको नए ढंग से परिभाषित करने वाला ये कानून है। इतना महत्वपूर्ण कानून है जो मैं समझता हूं कि इस देश के एक एक व्यक्ति पर प्रभावी होगा। और उस बिल को, यानी उन तीन विधेयकों पर, पर बातचीत करने के लिए कोई अपोजिशन का आदमी नहीं, बिना बहस के, बिना किसी चर्चा के वो सब कुछ पारित हो गया। तो क्या जो विपक्ष के नेता कल से ही परसों से लगातार कह रहे हैं कि विपक्ष मुक्त संसद करने के पीछे कहानी यही है कि वो जो कंट्रोवर्शियल बिल हैं, और उनमें कई विपक्षी दलों ने तो ये कहा कि वे बेहद ऑटोक्रेटिक नेचर के हैं, उनके जो प्रोविजंस हैं बहुत ही निरंकुश ढंग के हैं और वे लोकतंत्र का गला घोंटने वाले हैं, तो ऐसे विधेयकों को पारित कराने के लिए ही सारे एमपीज को बाहर किया गया है, ये उनका इल्जाम था। लेकिन दोस्तों, मैंने उस इल्जाम को तथ्यों की रोशनी में समझने की कोशिश की। मैं उसको बयान के तौर पे मैंने एक्सेप्ट नहीं किया, लेकिन आज जब मैंने देखा कि बगैर चर्चा के सारे के सारे बिल पास हो गए, तब मुझे लगा कि वाकई विपक्ष की जो आ, का जो उलाहना है, विपक्ष का जो कहना था कल या परसों, उसमें दम है। शायद सरकार नहीं चाहती थी कि इस पर गंभीर रूप से विचार विमर्श हो। लोग ये कह सकते कि भाई सेलेक्ट कमेटी में भेजा जाए या कोई और कमेटी बनाकर इसकी पड़ताल कराई जाए, बहुत सारे इश्यूज उठ सकते थे। तो उन तमाम इश्यूज से बचने के लिए खासकर जितने मुखर एमपीज थे, जितने प्रमुख सांसद जो इन पर सवाल उठा सकते थे लोकसभा राज्यसभा में, उन सबको बाहर कर दिया गया। दोस्तों, जरूर कुछ ऐसे अपोजिशन के आ, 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 अपने आप को शुमार करने वाले ऐसे दल हैं अपोजिशन में, वे थे, लेकिन वो आमतौर पे सहयोगी की तरह मौजूदा सत्ता जो धारी दल है उसके एक सहयोगी के तौर पे लगातार पेश होते रहे हैं। तो वे सदन में थे और उन्होंने उस पर कोई टिप्पणी नहीं की, कोई कोई उस पर लंबी चर्चा नहीं की। कुछ एक संशोधन आए थे और वो आमतौर पे लोगों ने विड्रा किया। तो कुल मिलाकर ये जो सारे के सारे विधेयक हैं वही पास हो गए। और इस पर amit Shah जी जो गृह मंत्री हैं, उन्होंने अलबत्ता ये ज़रूर बात कही कि ब्रिटिश गुलामी के ज़माने से ये जो कानून थे उन कानूनों से भारत को मुक्त करा लिया गया है इन विधेयकों के जरिए। और उन्होंने अपनी ओर से, हो सकता है कि अपोजिशन की आवाज़ें गूंज रही होंगी उनके दिमाग में, तो उन्होंने कहा कि हम भारत को इन कानूनों से पुलिस स्टेट नहीं बनने देंगे, ये बात भी उन्होंने कही। और दोस्तों, एक और बहुत महत्वपूर्ण बिल, बहुत महत्वपूर्ण बिल कहा जाएगा उसको भी, वो था कि दूरसंचार अधिनियम 2023, ये बिल भी पास हो गया। ये 1885 का जो टेलीग्राफ एक्ट था उसको रिपील करके ये बिल लाया गया है, उसको अश्विनी वैष्णव ने पेश किया था और ये बिल भी पास हो गया। तो इस तरह से जितने बिल सरकार पास कराना चाहती थी और बहुत दूरगामी असर करने वाले हैं, पूरे समाज को, हमारी व्यवस्था को, एक एक व्यक्ति को, एक एक नागरिक को प्रभावित करने वाले ये बिल अपोजिशन के किसी भी मशविरे के, किसी भी किसी विचार के बगैर ये पास कर दिए गए। तो ये मुझे लगता है कि अपोजिशन के नेताओं का जो एक इल्ज़ाम था सरकार पर, तो इन ये जिनमें ऑटोक्रेटिक प्रोविजंस भरे पड़े हैं, उनका ये कहना है कि इसमें ऑटोक्रेटिक प्रोविजन पड़े हुए हैं, बहुत सारे ऐसे प्रावधान हैं जो बेहद निरंकुश हैं, बेहद कंट्रोवर्शियल हैं, उनको उन उन पर चर्चा नहीं चाहती थी सरकार, इसीलिए लोगों को बाहर निकाला गया है। तो दोस्तों, ये आ, मैं समझता हूं कि बहुत बड़ी घटना है जिसको नज़रअंदाज किया गया। और इस बीच में आ, किसी वरिष्ठ आ, आ, जो जो पदाधिकारी हैं पार्लियामेंट्री जो politics में और पार्लियामेंट्री स्ट्रक्चर में, उनके कथित अपमान को लेकर बहुत सारी बातें छाई रही मीडिया में, राजनीति में। ऐसा लगा कि वह केंद्रीय मुद्दा बन गया है और सांसदों का जो निलंबन है वो सेकेंडरी क्या, वो तीसरा चौथा पांचवें नंबर का मुद्दा बन गया है। तो ये आ, आ, मैं समझता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी की ये एक इसका एक कौशल है, ये उनका एक वाकई राजनीतिक कौशल है कि कैसे वो सारे मीडिया को और सारी जो प्रचार सामग्री, जो प्रचार एजेंसियां हैं, प्रचार तंत्र है, उसको किस तरह से वो मोबिलाइज कर लेती है पार्टी, भारतीय जनता पार्टी, कि आ, लोग जो है वो सत्ता जो कह रही है, जो पार्टी सत्ताधारी कह रही है, उसी उसी को मृदंग की तरह बजाने लगते हैं और जो असल जो सच सच है, जो वास्तविक वास्तविकताएं हैं, वो दब के रह जाती हैं। तो ये भारत में इस वक्त हो रहा है और इसको हम कई वर्षों से लगातार देख रहे हैं। तो दोस्तों आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।